नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। UPPCS 2019 की मेंस की पूरी स्ट्रेटजी देखेंगे। लास्ट के करीबन 60 दिन बचे हैं, उसमें क्या क्या करना चाहिए, कैसे कैसे करना चाहिए, GS 1 2 3 4 में क्या क्या करना चाहिए, एसे में क्या करना चाहिए, हिंदी में क्या करना चाहिए और ऑप्शनल सबकी पूरी बात करेंगे। 60 दिनों में कैसे तैयारी कर सकते हैं, क्या क्या चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपको पढ़ना, ठीक है। इसके लिए देखिए, सबसे पहले मैंने यहाँ पे नोटिफिकेशन जो 2019 का था वो मैंने यहाँ पे पीडीएफ दे दी है। इस वाले चैनल पे जाके आप स्टडी फॉर civil services पे जाके नोटिफिकेशन की पीडीएफ ले सकते हैं। प्लस 2018 में जो भी मेरे पास मेंस के पेपर थे सारे मैंने शेयर कर दिए हैं। कई सारे ऑप्शनल के पेपर हैं, जितने मेरे पास अवेलेबल थे सारे मैंने डाल दिए हैं यहाँ पे। और GS 1 2 3 4 का जो पेपर आया था वो भी इसमें कर दिया है शेयर, प्लस आपका हिंदी का कर दिया है, एसे का कर दिया है, सारे यहाँ पेपर शेयर कर दिए हैं। आप एक साथ जो है इसको देख सकते हैं, ठीक है। जो भी आपको चाहिए यहाँ से देख सकते हैं। अब चलिए इसमें नोटिफिकेशन खोल के इसमें सब समझते हैं कि क्या प्रोसीजर है इसमें मेंस का। देखिए मेंस का ये है, अब, अब टोटल अगर आप इसमें देखें, सबसे पहले एक पेपर आएगा हिंदी का, डेढ़ सौ नंबर का हिंदी का पेपर है। मैं बेसिक चीज़ें आपको बताता जा रहा हूँ क्या क्या करना है, आप उस हिसाब से चाहें तो बिल्कुल कर लीजिएगा। लास्ट में मैं बता दूंगा कि क्या क्या हमारी PAYLIST है। मेंस के लिए सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे ज़रूरी बात यही है कि सबसे पहले आंसर राइटिंग आप डेली करिए। आप कोई चीज़ रिवाइज़ करिए या ना करिए, लेकिन कम से कम दो घंटे की आंसर राइटिंग ज़रूरी है डेली, आज से लेके लास्ट तक। डेली आपको दो घंटे जो है हाथ लिखने की आदत डालनी पड़ेगी। एग्ज़ाम में लगातार तीन घंटे लिखने में जो है पसीने छूट जाते हैं और ऐसी तैसी हो जाती है, तो इसलिए आप वहाँ पे अभी से प्रैक्टिस करिए। कम से कम दो से तीन घंटे आपको डेली लिखना है। रिवीजन जितना हो पाए ठीक है, वरना अगर आपने जीएस 2018 का पेपर देखा हो तो बिल्कुल वैसा है कि करंट अफेयर और जीएस का बिल्कुल मिला जुला फॉर्म, ठीक है, ज़्यादा जो है करंट के साइड पे ही था वो। तो जितना करंट का इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है, तो पहली चीज़ आपको आंसर राइटिंग करनी है। दूसरी चीज़ आपको करंट पे बहुत ज़्यादा विशेष ध्यान देना है। करंट अफेयर जो है आप कम से कम आ, ये जैसे अक्टूबर में पेपर हुआ था तो मैं मेरे हिसाब से आप जो है करीबन जून या मई 2019 से लेके अप्रैल में पेपर है तो आप फरवरी 2020 तक का ज़रूर पढ़ लें। लास्ट के आठ महीनों का, आठ दस महीनों का बहुत अच्छे से विशेष तरीके से पढ़ लीजिए, ठीक। आ, क्या स्टडी फॉर civil services क्या क्या प्रोवाइड करेगा वो भी मैं बताऊंगा। ये करंट वाला हम ही हम पूरा दे देंगे आपको। PIB plus the Hindu plus Indian Express plus Yojana और कुरुक्षेत्र सब कुछ, ठीक। तो मेंस के मतलब मेनली पॉइंट क्या क्या है, सबसे पहले मैं वो, वो वाली बात बता दे रहा हूँ कि सबसे पहले डेली दो से तीन घंटे आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस आपको जरूर करनी पड़ेगी, लिखना जरूर करना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा डेली का डेली।
डेली कम से कम जो है आधे से एक घंटा हिंदी पढ़ना पड़ेगा। हिंदी में बहुत जो है गेम हो जाता है, लोग जो है मेंस में फिर भी नंबर ला पाते हैं, लेकिन जो इंग्लिश माध्यम के लोग हैं वो हिंदी में ही उनका जो हो जाता है पूरा बेड़ा पार हो जाता है। हिंदी में डेढ़ सौ में से सौ नंबर से ज़्यादा लाने का पोटेंशियल है। सौ साठ साठ नंबर आते हैं तो आप चालीस नंबर का पूरा, और उसमें कोई स्केलिंग भी नहीं होती हिंदी में, पूरा का पूरा चालीस नंबर का खेल हो जाता है, पूरा रैंक इधर से उधर हो जाती है। एक अप, एक घंटे या फिर आधे घंटे से एक घंटे हिंदी डेली पढ़ना चाहिए। ऐसे के लिए कोई ऐसी विशेष तैयारी नहीं, लेकिन एडिटोरियल ज़रूर पढ़ना चाहिए लास्ट के पचास साठ दिनों में, जितने मैक्सिमम पॉसिबल हो पाए। इंग्लिश वाले लोग द हिंदू के और इंडियन एक्सप्रेस के रिफ़र कर सकते हैं, हिंदी वाले लोग जो है हिंदुस्तान के और दैनिक जागरण के रिफ़र कर सकते हैं। ये तीन चीज़ हो गई। उसके अलावा कम से कम जो है डेढ़ से दो घंटे आपको डेली optional का करना पड़ेगा। optional में भी ज़्यादा फोकस इस बात पे करिए कि आंसर राइटिंग ज़्यादा हो। आंसर राइटिंग करिए, प्रीवियस ईयर के जो पेपर आए हुए हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन, उनको लगाइए आंसर राइटिंग। लास्ट के साठ दिनों में ज़्यादा से ज़्यादा जो optional के पेपर आए हुए हैं उनको लगाइए, उन क्वेश्चन को सॉल्व करके देखिए, पुराने अनसॉल्व उठा लाइए, उसको लगाइए, बार बार लिखिए उसको। लेटेस्ट जो पाँच छः सालों में आए हुए उनको करिए। कई बार optional, कई सारे ऐसे optional हैं जो पुराने, अगर आप आठ दस सालों के सारे पेपर जो है रट लें, ध्यान से जो है उसको लगा लें, समझ लें क्या लिखना है, उसी को घुमा फिरा के पूछ लेते हैं कई सारे क्वेश्चन। मतलब पेपर वन जो होता है ज़्यादातर थ्योरी बेस्ड ही होता है, जितने भी optional है। पेपर टू में एनालिटिकल बेस्ड होता है, उसमें करंट का थोड़ा सा मिल अपडेटेड फॉर्म होता है कि एनालिटिकल घुमा देते हैं उसमें। ज़्यादातर पेपर वन जो होता है वो ज़रूर जो है उसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो है काम आ जाते हैं। तो ये आपको करना पड़ेगा डेली एक डेढ़ घंटे दो घंटे कम से कम optional पे, और एडिटोरियल इसमें एसे के लिए, एसे प्लस जीएस दोनों के लिए दो तीन से तीन घंटे जीएस की आंसर राइटिंग और करीबन आधे से एक घंटा हिंदी, इतना तो डेली करना ही पड़ेगा। उसके बाद जो है ये सब चीज़ें करिएगा। ये जो मैंने बातें बताई ये सबसे पहले करिएगा। अब देखिए हिंदी की बात करें अगर आप, ठीक है, हिंदी में ये है डेढ़ सौ नंबर का पूरा सिलेबस। एक काम करिएगा आप, अगर जो है आपके पास हिंदी आपने पहले से पढ़ रखी है तो बहुत बढ़िया बात है। हरदेव बाहरी की या पी एन पांडे की बुक आती है, उसमें से जो ये वाले टॉपिक दिए हुए हैं वही पढ़ लीजिएगा। नहीं हो पाए तो हमारी PLAYLIST बनी हुई है, उसमें करीबन छः सात वीडियो हैं, उनमें भी पूरा कवर किया हुआ है हमने, एक एक चीज़ कवर की हुई है। UPPCS mains 2019 Hindi पापा वीडियो एक रिलीज़ कर देंगे GENERAL HINDI के लिए, उसमें से हो जाएगा, ठीक है। और इसमें जो है, इसमें कुछ चीज़ें अगर जो है 2019 के लिए एक्स्ट्रा जो वीडियो में डालनी होगी वो हम इसी PLAYLIST में दे देंगे, सारी PLAYLIST आज मैं दिखाऊंगा। हिंदी में देखिए कुल मिला के एक आता है आपका पैराग्राफ का, ठीक, और एक संक्षेपण आता है, फिर जो है छः सात फॉर्म है पत्र लेखन के, उन्हीं में से एक एक आता है, हर बार घुमा फिरा के पूछ लेते हैं। एक शब्द ज्ञान प्रयोग का क्वेश्चन आता है, उपसर्ग प्रत्यय छांटने को आता है, ठीक है। वाक्यांश के लिए शब्द आता है, विलोम शब्द आते हैं, विलोम वही चार पाँच सौ रट लो जो टोटल लिस्ट है। वाक्यांश के लिए शब्द है उसमें भी चार पाँच सौ है, उनको रट लो, और उपसर्ग प्रत्यय को रट लो नॉर्मली।
उसको शुद्ध करने को आता है, लोकोक्ति मुहावरे आते हैं तीस नंबर के। मैं पेपर दिखाता हूँ सबके, तब आपको और ज़्यादा मजा आएगा। देखिए ये है हिंदी का पेपर, 2019 में आया था। अब इसमें डेढ़ सौ नंबर का पेपर है। पोटेंशियल इसमें इतना है कि आप अगर इंग्लिश मीडियम, हिंदी मीडियम के कई लोग के मैंने 105, 110 तक देखे हैं मार्क्स, इतने मार्क्स भी लाए जा सकते हैं। और जो इंग्लिश मीडियम के ज़्यादातर उनके साठ पैंसठ नंबर ही आते हैं। बहुत ज़्यादा मेहनत करी तो सत्तर पचहत्तर तक आ जाते हैं। थोड़ा ज़्यादा यहाँ पे मेहनत करके आप साठ दिन डेली एक घंटा कर दीजिएंगे तो यहाँ पे आराम से जो है इसको कवर किया जा सकता है। एक, एक इसमें देखिए कैसे है, कोई ऑप्शन ऑप्शन नहीं होता है, सारे प्रश्न करने पड़ते हैं। एक आपका गद्यांश है, ठीक, इसमें आपको पहली बात तो गद्यांश का भावार्थ लिखना है और उसमें कुछ यहाँ पे लाइनें लिखी हुई हैं। पहले तो पूरे गद्यांश का भावार्थ लिखना है, पाँच नंबर का वो प्रश्न है, देख लीजिए, ठीक। फिर आपको साहित्य के लक्ष्य के विषय में उपयुक्त गद्यांश के आधार पर विचार करिए, मतलब एक क्वेश्चन पूछ लिया इस पर बेस्ड बेस्ड, ठीक है। फिर इसकी रेखांकित जो पंक्तियाँ हैं इसके ये बीस नंबर का आता है, इसको ध्यान से देख लीजिए, ठीक है। ये वाली चीज़ें हमने पूरा वीडियो में करवाई हैं, सब कुछ कैसे करते हैं। आपको फिर भी अगर ना समझ में आए तो बताइएगा, फिर से अलग से वीडियो बनवा देंगे इस पर। पी एन पांडे में भी दिया हुआ है, हरदेव बाहरी में भी दिया हुआ है। फिर उसके बाद ये एक दूसरा गद्यांश आता है, इसमें आपको जो है ये सब बताना पड़ता है कि एक तो शीर्षक देना पड़ता है, एक लाइन, एक मतलब टाइटल होता है जो तीन चार वर्ड का, फिर उसमें एक क्वेश्चन होता है उसमें और प्लस संक्षेपण होता है। संक्षेपण का मतलब हो गया जितने का पैराग्राफ है उसका करीबन वन फोर्थ या वन थर्ड के आसपास, ठीक है, वन फिफ्थ तक लोग जाते हैं, वन फोर्थ के आसपास इतना बहुत होता है। मतलब ये जो है इस पूरे पैराग्राफ को अपनों आपको अपने शब्दों में पूरा जो है समराइज करके जिस्ट लिखनी है इसकी, ये है। फिर देखिए उसके बाद ये पत्र लेखन का बीस नंबर का आता है, इसमें एक प्रश्न आ जाता है हर बार, कोई भी पत्र पूछ लेते हैं, जैसे 2018 में अधिसूचना पूछी गई थी, ठीक है, और उसमें फिर एक आपको जो है खुद ये अर्ध सरकारी लिखना था, तो बीस नंबर का ये हो गया। फिर इसमें से दस नंबर का देखिए उपसर्ग प्रत्यय आता है, इस हिसाब से आपको छटना पड़ता है। विलोम शब्द जो है दस आ जाते हैं। टोटल हमारी जो लिस्ट है, हमारा वीडियो देख लेंगे उसमें से आ जाएगा, करीबन छः सात सौ विलोम शब्द की हमने लिस्ट दी, उसमें से हो जाएगा। उपसर्ग प्रत्यय की भी पूरी लिस्ट दी हुई है, उसमें से हो जाएगा। उसके बाद ये जो वाक्यों को शुद्ध करें ये आपको करना है, बहुत नॉर्मल सी जो हिंदी भाषी लोग हैं आराम से समझ सकते हैं। फिर ये, ये पाँच नंबर का ये आया था, और फिर जो है ये वाक्यांश के लिए शब्द आए थे, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो तीस जो है, तीस नंबर के दस मुहावरे आते हैं, इनका आपको अर्थ लिख के वाक्य प्रयोग करना पड़ता है, ठीक है। इस हिसाब से है ये, इतना कर लेंगे हो जाएगा इसमें, ठीक। अभी लास्ट में प्लेलिस्ट दिखा दूंगा, study for civil services में सारी प्लेलिस्ट बनाई हुई है हमने, हिंदी की अलग से पूरी प्लेलिस्ट बनाई हुई है, उसको फॉलो कर लीजिए, आराम से हो जाएगा हिंदी, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। उसके साथ बुक पढ़ना चाहें तो पढ़िए, वरना ना पढ़िए, हमने सब करवाया हुआ है। ऐसे देखिए, ऐसे में तीन ऐसे आते हैं लिखने को, और सात सौ वर्ड में लिखने होते हैं, मतलब इक्कीस सौ वर्ड आपको तीन घंटे में लिखने हैं, ठीक है। एक सेक्शन ए है, सेक्शन बी है, सेक्शन सी है।
इसमें आपको पहला आता है लिटरेचर, कल्चर, सोशल स्फेयर और पॉलिटिकल स्फेयर। दूसरा आता है science, environment, technology, economics sphere और या फिर एग्रीकल्चर, कृषि से रिलेटेड। और तीसरा आता है करंट अफेयर से रिलेटेड, कैलामिटी से रिलेटेड और जो गवर्नमेंट स्कीम होती है वो। अब गवर्नमेंट स्कीम इस समय कौन बहुत ज़्यादा जो है चर्चा में चल रही है, जैसे आयुष्मान भारत की अभी भी जो है बहुत ज़्यादा चर्चा में चल रही है, ठीक है। जो अभी लेटेस्ट बजट में स्कीम आई है उनको देख लीजिएगा, उसमें से कई सारी जो है स्कीम पे जो है और ज़्यादा फोकस करके आ सकता है ये। प्लस और जो डेवलपमेंटल प्रोग्राम चल रहे हैं, जल शक्ति मंत्रालय बना दिया गया है, जल मिशन चलाया जा रहा है, बहुत सारी और चीज़ें चल रही हैं ये सारी पे, मतलब ये पूरा का पूरा ऑलमोस्ट करंट अफेयर वाला पार्ट हो गया सेक्शन सी। तो वो तो करंट वाला हो गया, करंट या <coughs> गवर्नमेंट स्कीम, ठीक है। और उसके बाद ये वाला जो सेक्शन ए ए है, इसमें ये वाला जो आपका आता है ना लिटरेचर और कल्चर, इसमें सबसे ज़्यादा दिक्कत होती है। इसको एक बार ज़रूर ध्यान से देख लीजिएगा कि ऐसे लिखा कैसे जाता है। इसके हम कुछ वीडियो मैं लगातार दे दूंगा इसको आपको सैम्पल वीडियो के मार्फत, वो आप देख लीजिएगा, उतने में हो जाएगा काम, ठीक है। ऐसे के लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना है, जो आप जीएस पढ़ रहे हैं उसी को जो है रिवीजन करिए, प्लस आप जो है एडिटोरियल पढ़िए, प्लस हमारा पूरा करंट अफेयर जो अभी मैं चालू, मैंने बताया आपको जून 2019 से लेके पूरा हम चालू करने जा रहे हैं, अभी जनवरी 2020 तक करेंगे। उसमें PIB, the Hindu, Indian Express, Yojana Kurukshetra सब कुछ। और प्लस हमारा जो अभी पेड ग्रुप चल रहा है मेंस का, जिसमें नौ एसे हम देंगे, मॉडल एसे, उसका हम वीडियो भी दे देंगे आपको कि कैसे लिखना है, ठीक है। उसके बाद देखिए GS 1 पे आते हैं। अब GS 1 में अगर आप देखेंगे टोटल मिला के टोटल सत्रह पॉइंट है इसमें, ठीक है। लेकिन मैं फिर से बता दूं आपको कि ये जो है, ये यहाँ पे जो पॉइंट लिखे हुए हैं, ये पॉइंट का सिर्फ आपको अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि क्या चीज़ है इसमें, मोटा मोटा बेसिक जो है चीज़ क्या है वो आंसर राइटिंग ही है। जैसे पहला पॉइंट है, इसमें हिस्ट्री ऑफ इंडियन कल्चर है, मतलब कल्चर के लिए है सारी चीज़ें। इसके लिए एक बुक आती है क्लास इलेवन की N C R T fine art की बुक, या तो आप उसको पढ़ लीजिए या फिर स्टडी फॉर civil services के चैनल में उसका पापा वीडियो पड़ा हुआ है वो देख डालिए, उसमें सारी चीज़ें हमने कवर करी है पूरी की पूरी बुक। दूसरा और तीसरा पॉइंट ये जो है मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री से रिलेटेड है, फ्रीडम स्ट्रगल उसकी कंट्रीब्यूटर्स स्टेजेस। इसके लिए आप स्पेक्ट्रम की बुक पढ़ सकते हैं, स्पेक्ट्रम की नहीं अगर बुक पढ़ सकते हैं आप हमारा वीडियो देख लीजिएगा, चौदह पंद्रह घंटे का है ये पूरा पापा वीडियो, उसमें पूरी अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। लेकिन फिर भी मैं बता रहा हूँ क्या करना पड़ेगा, आंसर राइटिंग करनी पड़ेगी। अच्छा, यूपी पीसीएस के लिए एक चीज़ और मैं बताना भूल गया शुरू में, आप लोग यूपीएससी के जो पेपर हैं पिछले करीबन जब से सिलेबस चेंज हुआ है 2014 से जो पेपर चालू हुए हैं जीएस के, वो ज़रूर लगा लीजिए। अगर आप नहीं लगा पाए तो उसकी भी हमने PAYLIST बना रखी है पूरी की पूरी, 2014 मेंस यूपीपीएससी से लेके 2018 मेंस तक के सारे पेपर GS 1 2 3 4 के हमने सॉल्व करवाए हुए हैं, वो जरूर देख लीजिएगा, यूपीपीसीएस में बहुत मदद मिल जाएगी। बाकी मैं ये बता रहा हूँ आपको जो ये पॉइंट है एक बार आप इनको देख जरूर लीजिए कि क्या है इसमें। अगर आप पेपर देखेंगे 2018 का तो समझ में आ जाएगा कि इन पॉइंट में सिर्फ आपको ये पता होना चाहिए कि होता क्या है। मेन तो काम जो है आंसर राइटिंग और प्लस करंट अफेयर का ही है।
चौथा नंबर वाला पॉइंट है, इसमें आपको 1965 तक कैसे कंसोलिडेशन और रीऑर्गेनाइजेशन हुआ है इंडिया में, इसका मैं एक छोटा सा वीडियो खुद दे दूँगा, ज़्यादा से ज़्यादा आधा एक घंटे का बनेगा, उतना पढ़ लेंगे हो जाएगा। पांचवें पॉइंट में वर्ल्ड हिस्ट्री है, वर्ल्ड हिस्ट्री लेकिन पूरी नहीं है, सिर्फ जो जो चीज़ें लिखी हैं वही बताइएगा, वही चीज़ें मतलब पढ़िए। आप जो है एटीन सेंचुरी से लेके ट्वेंटी सेंचुरी के मिडिल तक की इवेंट पढ़नी है, मतलब मोटा मोटा फ्रेंच रिवोल्यूशन पढ़ना है, इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन पढ़ना है, वर्ल्ड वॉर पढ़ना है, और redrawal of national boundary, socialism, Nazism, fascism और प्लस उनके इफेक्ट। ठीक। अच्छा एक बात बताऊं मैं आपको, G S one two three four इन चारों की हमने अलग अलग PAYLIST बना रखी है, उसको पूरा जरूर देख डालिएगा। उसमें से करीबन जो है अस्सी परसेंट PAYLIST कंप्लीट है, कुछ वीडियो बचे हुए हैं अभी, वो मैं बहुत जल्दी कंप्लीट कर दूंगा। अब उसमें बस एक चीज़ ये है कि आप अंडरस्टैंडिंग के लिए उसको देखिए वीडियो को, कि इस पॉइंट का मतलब क्या है, ताकि आपको समझ में आ जाए कि मोटा मोटा क्या कहना चाह रहा है, क्या क्या पढ़ना चाहिए इस पॉइंट में, बस। और बाकी तो आंसर राइटिंग में ही गेम होगा हम पूरा। वर्ल्ड हिस्ट्री का पिछली बार भी क्वेश्चन आया था और वर्ल्ड हिस्ट्री के हमारे नोट्स भी हैं, आप हमारे अगर मेंस का पेड ग्रुप ज्वाइन करेंगे वो सब हम बाद में बताएंगे, उसमें जो है आपको कंप्लीट नोट्स मिल जाएंगे पॉइंट वाइज। ठीक। वर्ल्ड हिस्ट्री का एक क्रैश कोर्स मैं सोच रहा हूँ बनवा दूँ, जिन्होंने जो है N C E R T science और एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री का बाइलिंगुअल मॉडर्न अजीत जी हैं, उनका जो है उन्हीं से बात चल रही है। वर्ल्ड हिस्ट्री का अगर पॉसिबल हुआ तो आठ आठ दस घंटे का पूरा क्रैश कोर्स बना देंगे, या फिर मैं इसमें खुद ही बना डालूंगा पूरा। ठीक है, कुछ पॉइंट मैंने कवर किए भी हैं GS 1 की PAYLIST में, देख लीजिएगा आप। फिर ये जो है सिक्स ले सिक्स पॉइंट हो गया, सेवन नंबर वाला पॉइंट हो गया, एट नंबर वाला पॉइंट हो गया, नाइन नंबर वाला पॉइंट हो गया। ये चारों जो है ये सोशल इश्यूज़ के पॉइंट हैं। अगर किसी के पास सोशोलॉजी जो है सब्जेक्ट है उसको इन पॉइंट्स को पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं है। और अगर आप सिर्फ बुक से ही पढ़ना चाहते हैं तो ये N C E R T की सोशोलॉजी वाली जो बुक है वो पढ़ सकते हैं, N C E R T class eleven twelfth की, उसमें सारी चीज़ें कवर है ये। अगर वो ज़्यादा लग रहा है तो आप बस इन वाली चीज़ों को हमारा हमने वीडियो बनाया हुआ है, करीबन आठ नौ वीडियो बनाए हुए हैं, GS 1 वाली PAYLIST में पड़ा हुआ है, और मतलब टोटल मिला के इन चारों पॉइंट के लिए आपको तीन घंटे शायद देने पड़ेंगे, आपको सारे पॉइंट समझ में आ जाएंगे। आप चाहें तो वो देख सकते हैं। इसमें जो भी अपडेट होगा वो वो अपडेट करके मैं उसमें फिर से एक वीडियो डालूंगा। कुछ है नहीं इसमें, बेसिकली बस वही फीचर क्या है, इसको आप जो है गूगल करके भी कुछ कुछ पॉइंट देख सकते हैं। कई सारे एडिटोरियल में ही एक एक पॉइंट पूरा कवर कर देते हैं, क्या रोल है वुमेन का, कैसे कैसे जो है जो चेंजिंग सोसाइटी है, कि, कितने वुमेन ऑर्गेनाइजेशन है, ये सब। <coughs> इसमें भी कई सारी चीज़ें करंट अफेयर बेस्ड ही हैं, फिर भी मैं बता रहा हूँ आपको, ठीक है। उसके बाद फिर ये कुछ वर्ल्ड ज्योग्राफी के पॉइंट हैं, जो है major major natural resources of world हो गया, salient feature of physical geography हो गया, ओशनिक रिसोर्सेज, इसका मैंने एक अलग से वीडियो बना रखा है, oceanic resources of India and potential, वो GS 1 वाली PAYLIST में देख लीजिएगा। ह्यूमन माइग्रेशन वाली पे एक छोटा सा वीडियो बनाना पड़ेगा, नोट्स हमने दे रखे हैं ऑलरेडी अपने पेड ग्रुप में, ठीक है। फ्रंटियर्स ऑफ बाउंड्री, इस पर भी हमने नोट दे रखे हैं, इसका वीडियो बचा हुआ है, ये बना दूंगा।
ठीक है, पॉपुलेशन और सेटलमेंट, ये क्लास इलेवन की जो एन है, क्लास ट्वेल्व की एक्चुअली, उसमें जो ह्यूमन ज्योग्राफी वाला पार्ट है ये, ठीक है। आप चाहें तो इसको देख सकते हैं, और वरना मेरे हिसाब से तो आप स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि ये पॉपुलेशन और सेटलमेंट ये बहुत ही बेसिक सी चीज़ है। एन सी ज्योग्राफी जो है आपका। अच्छा एक बात इसमें बताऊँ, जैसे वर्ल्ड ज्योग्राफी के जो चैप्टर्स हैं इसमें कहाँ से कवर करना चाहिए, इसके लिए वैसे तो मैं इसके वीडियो बनवा दूंगा, ज़्यादातर चीज़ें जो हैं वो आपको एन सी में मिल जाएंगी। एन सी ज्योग्राफी कौन सी वाली पढ़नी है आपको, इसमें आप क्लास इलेवन की जो दो बुक हैं वो वाली दोनों के चाहे वीडियो पढ़ डालिए या फिर उसको बुक को पढ़ डालिए, और क्लास ट्वेल्थ ये दोनों अगर आप एन पढ़ लेते हो काफ़ी कुछ पोर्शन इसका कवर हो जाएगा। और उसके साथ जी सी लियोंग की भी बुक पढ़ लीजिएगा तो पूरा कवर हो जाएगा, ठीक है। तो ये इस हिसाब से GS 1 आपको करना है। उसके बाद ये ये वाला यूपी का पार्ट है, ये वही यूपी का हिस्ट्री और ये सब है, यूपी का ज्योग्राफी, इन सब के लिए आप मेरा यूपी का एक यूपी जीके का पापा वीडियो देख लीजिएगा, सारी चीज़ें ऑलमोस्ट जो है उसमें, लेकिन प्री के फॉर्म में बनाया है <clears throat> वन लाइनर फॉर्म में, लेकिन फिर इसको जो है उसको फिर भी काफ़ी काम आ सकता है यहाँ पे। प्लस इसको थोड़ा मेंस के लिए और इसमें पॉइंट डालेंगे, यूपी जीके की पापा वीडियो की जो PLAYLIST है यूपी जीके की उसमें कर देंगे, ठीक है। नहीं भी आप अगर इसमें जो है उसमें वीडियो में आपको देखने का लग रहा है, परीक्षावाणी की बुक आती है यूपी जीके की, उसको एक बार पढ़ सकते हैं, उससे 2020 के लिए भी तैयारी हो सकती है, और 2019 में जो जितना यूपी जीके वाले पॉइंट है वो सब। अब देखिए अगर आप पेपर पूरा देखें GS 1 2 3 4 का 2018 वाला, ठीक है, उसमें ये समझ में आएगा आपको कि यूपी का क्या क्या इंपॉर्टेंट है। यूपी का पहली बात तो जो कई सारी पॉलिसी आती रहती है यूपी की, कोई टूरिज्म पॉलिसी है, एग्रो मार्केटिंग पॉलिसी है, मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी, ये सब आपको ज़रूर पढ़ना चाहिए, ठीक है। ये इससे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि उसके फीचर क्या क्या है, तो मतलब ये सब क्या है, करंट अफेयर का पार्ट है। यूपी जीके में क्या पूछ सकते हैं, यूपी की ज्योग्राफी पूछ सकते हैं, बुंदेलखंड के बारे में पूछ जाता है जैसे पिछली बार, <coughs> ये सारी चीज़ें हैं इसमें, ठीक है। तो इसके लिए कुछ एक दो वीडियो लगेंगे इसमें मेंस वाले, जो पेड ग्रुप है उसमें हम लोगों ने ऑलरेडी आंसर राइटिंग करवा रखी है और लगातार कर भी रहे हैं, और GS 1 की जो PLAYLIST बची हुई है वो इसमें जो एक दो वीडियो बचेंगे वो मैं जोड़ दूंगा इसमें, ठीक है। अभी टाइम दीजिए थोड़ा सा, ये जो है मार्च एंड तक कर दूंगा, 20 अप्रैल से पेपर है, पेपर से पहले तक कई सारे वीडियो आपके पास आते रहेंगे। इस हिसाब से GS 1 हो जाएगा, मतलब कुल मिला के आपको इसमें क्या क्या चीज़ें पढ़नी वो मोटा मोटा बता दिया मैंने, इस हिसाब से हो सकती है। सत्रह पॉइंट है, सत्रह के लिए इसमें मतलब GS 1 में पेपर में ज़्यादा जो है उसमें वो नहीं है, मेनली आपने मॉडर्न इंडिया की पढ़ी रखी है, ठीक है, तो उसको रिवाइज़ कर सकते हैं एक बार। स्पेक्ट्रम की पूरी बुक थॉरली पढ़ रही है, बस एक रीडिंग अब इस बार जो पढ़िएगा तो ऐसे पढ़िएगा कि उसमें रीजंस को भी देखते जाइएगा, कॉजेज देखते जाइएगा, इम्प्लीकेशन क्या हो रहे हैं किसी इवेंट के, वो मतलब जो what, why, where, how, when, ये वाले जो क्वेश्चन होते हैं, ये वाले, मतलब जैसे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पढ़ी तो क्यों हुई थी ये पढ़ना ज़रूरी है, क्या रीज़न थे ये पढ़ना ज़रूरी है, रिजल्ट क्या क्या हुए वो पढ़ना ज़रूरी है। अब ये सब चीज़ें ज़रूरी नहीं कि सेंटर कहाँ पे पड़ा था, कौन कहाँ का इंचार्ज था, लेकिन एक ओवरऑल अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि उससे जो है भारत पे क्या क्या जो है दीर्घकालीन मतलब वाइड स्प्रेड क्या क्या प्रभाव पड़े, एडमिनिस्ट्रेटिव क्या चेंजेस हुए, पॉलिटिकल क्या चेंजेस हुए, ये सारी चीज़ें। तो मतलब आप अंडरस्टैंडिंग बनाने के लिए पढ़ना है। और दूसरी बात क्या है, मेनली आंसर राइटिंग करते रहिए, आंसर राइटिंग करना बहुत ज़रूरी है। एक तो आंसर राइटिंग कैसे आप 2014 से 18, 2018 ये सॉरी 2019 तक के यूपीएससी के जितने पेपर हैं चैनल पे पढ़े हैं हमारे, <coughs> PLAYLIST दी हुई उसकी G S one two three four की, वो देख डालिए, वो एक बार देखिए और फिर उसमें खुद आंसर लिखिए, ठीक है। और प्लस हमारा एक आंसर राइटिंग का फ्री ग्रुप भी है, उसको चाहे तो ज्वाइन कर सकते हैं, वरना पेड ग्रुप की लास्ट में डिटेल दूंगा, वो ज्वाइन कर लीजिएगा, उसमें पूरा फीडबैक मिलेगा, प्लस नोट्स भी मिलेंगे, डेली मास्टर आंसर की पीडीएफ भी मिलेगी। और प्लस हमने पूरी UPPCS 2018 की मॉडल आंसर जो थी हमारी, उसको एक्सप्लेनेशन के लिए पूरी PLAYLIST बना रखी है, वो भी देख सकते हैं आप। GS 2 में ज़्यादातर चीज़ें जो है लक्ष्मीकांत पॉलिटी की सिक्स एडिशन से कवर हो सकती है। जैसे पहला जो पॉइंट है, इसमें आप चैप्टर वन वाला पढ़ सकते हैं इसमें, ठीक है। चैप्टर वन में पूरा जो है कैसे कैसे हिस्टोरिकल क्या क्या चीज़ें हुई हैं, उसके बाद फीचर और अमेंडमेंट वो सब जो है चीज़ें आप पढ़ सकते हैं। मतलब लक्ष्मीकांत की जो सिक्स वाली एडिशन की बुक है, अगर आप वो पूरी एक बार रिवाइज कर लें या फिर फिफ्थ वाली ही कर लें, उसमें कई सारे पॉइंट कवर हो जाएंगे, ठीक है। ये हमने ऑलरेडी अलग से पॉइंट वाइज नोट दे रखे हैं अपने पेड ग्रुप में, और इसके वीडियो भी बना देंगे बहुत ही शॉर्ट फॉर्म में जो ज़रूरी चीज़ें होंगी। लेकिन इसमें मैं बता दूं आपको, सेकंड वाले पेपर में एक तो पॉलिटी के लिए आपको लक्ष्मीकांत की बुक पढ़नी चाहिए, प्लस ज़्यादातर इसमें करंट अफेयर का पार्ट है। इंटरनेशनल रिलेशन के लिए भी इंटरनेशनल का करंट अफेयर आपको पता होना चाहिए। ज़्यादातर मतलब सेवेंटी परसेंट तो GS 2 जो है करंट अफेयर बेस्ड है। कुछ कुछ पॉइंट पढ़ने हैं उसके लिए लक्ष्मीकांत पॉलिटी की बुक पढ़ सकते हैं आप, ठीक है। देखिए जैसे ये वाली बुक है, ठीक है, ये वही सिक्स एडिशन है, तो इसमें आपको पहला चैप्टर पढ़ना चाहिए क्योंकि ये GS 2 का पॉइंट वन कवर कर रहा है। दूसरा चैप्टर भी पढ़ना चाहिए क्योंकि ये जो पहला पॉइंट है उसी में लिखा हुआ है एवोल्यूशन, तो वो इसको कवर कर रहा है। फिर ठीक है, फिर जो फीचर्स हैं उसके लिए तीसरा ये वाला चैप्टर पढ़ना चाहिए। ये तीन हो गए। उसके बाद वहाँ पे क्या लिखा हुआ है, अमेंडमेंट। तो अमेंडमेंट के लिए आप मेरा वीडियो देख सकते हैं या फिर इसी की जो लास्ट में लिस्ट है कि अमेंडमेंट जो लेटेस्ट वाले हुए हैं वही देखिए। <coughs> ऐसे तो सौ से ज़्यादा हो चुके हैं यहाँ पे, ठीक।
उसके बाद आपका क्या कह रहा है उसमें कि क्या क्या जो है इसमें बेसिक फीचर क्या क्या है। अब ये वाले चैप्टर जो बाकी छोड़ दीजिए, ये वाला जो अमेंडमेंट वाला है ना, टेंथ वाला पढ़िए और इलेवेंथ वाला पढ़िए, ये वाले चैप्टर जरूर पढ़िए, मतलब शुरू के इलेवेंथ तक यहाँ तक पढ़ लीजिए, ठीक है। उसके बाद अगर आप दूसरे ये मतलब एक पहले वाला पॉइंट जो है जी एस वन का, उसमें लिखा है फिर role of Supreme Court in evolution of basic provisions of constitution, तो वो इसी में कवर हो जाएगा ऑलमोस्ट। तो पहला पॉइंट पूरा कवर हो गया। अब दूसरे वाले अगर उसमें पॉइंट पे आए अगर आप, तो ये बात कर रहे थे हम लोग, ठीक है। जी एस टू का पहला पॉइंट मैंने बता दिया आपको। दूसरा वाला पॉइंट भी ऐसे जो यूनियन और स्टेट वाले चैप्टर है वो पढ़ लीजिएगा, ठीक है। जो इश्यूज और चैलेंजेस जो भी फेडरल स्ट्रक्चर के लिए, ये ज़्यादातर करंट अफेयर बेस्ड ही रहता है। इसमें कैसे डिवोल्यूशन हुआ है पावर का, क्या क्या जो है लोकल लेवल तक फाइनेंस होता है, इसके लिए आपको फाइनेंस कमीशन का और प्लस जो है रिकमेंडेशन वो सब चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी। इसका हमने अलग से वीडियो जो है पॉइंट वाइज बनवाया हुआ है, उसमें बेसिक चीज़ बताई गई है कि क्या क्या इसमें जो है इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, लेकिन फिर भी आपको आंसर राइटिंग जरूर करनी पड़ेगी। हाँ, जी एस टू की PLAYLIST आप देख सकते हैं, उसमें सब कुछ बताया हुआ है हमने। अच्छा, उसमें जो है लैंग्वेज भले इंग्लिश में दी गई हो लेकिन समझाया पूरा हिंदी में गया है, तो आपको एक ओवरऑल पिक्चर मिल जाएगा कि क्या क्या है। तीसरा वाला जो पॉइंट है वो फाइनेंस कमीशन, अगर आप इसका चैप्टर पढ़ लो तो उसमें से हो जाएगा। इसका वीडियो मैं खुद बना दूंगा, ये पहले भी बनाया जा चुका है। इसका मुझे, मैं कुछ पॉइंट मैं खुद तैयार कर रहा हूँ, इसमें सारे वीडियो मैं खुद बनाऊंगा ये वाले, ठीक है। उसमें थोड़ा और क्रिस्प कर करके, क्रिस्प और जो है शॉर्ट फॉर्म में करके ये वाला हो गया। इसके अलावा जो सेपरेशन ऑफ पावर वाला चैप्टर हो गया, ठीक है, कैसे कैसे अल्टरनेट डिस्प्यूट जो रिड्रेसल मैकेनिज्म है वो वाली जो कैसे कैसे उनका इमरजेंस हुआ, क्या क्या यूज़ है, ये वाला, ये वाला पॉइंट वाले हमने कवर कर रखा है। फिर ये जो कंपैरिजन है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का पूरी दुनिया की अदर जो दूसरी डेमोक्रेटिक कंट्रीज़ हैं उनके साथ, देखिए ये वाले पॉइंट आप जो है मैंने बताया आपको लक्ष्मीकांत की आप बुक पूरी जो है एक बार रिवाइज कर लीजिए अगर हो पाए पॉसिबल आपके लिए, क्योंकि लक्ष्मीकांत की बुक ऐसी है कि वो आराम से अगर किसी ने पढ़ रखी हो एक हफ्ते के अंदर वो रिवाइज हो जाती है। जो बेसिक बेसिक चैप्टर जो यहाँ पे लिखे हुए हैं शब्द, वो वाले शब्द देख के, जो बाकी बचे हैं वो गूगल से मिल सकते हैं। जैसे ये वाला है, इसका हमने पूरा वीडियो ही बना रखा है, दो घंटे का करीबन वीडियो है, आप उसको देख सकते हैं, उसमें सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी, वरना गूगल भी कर सकते हैं। पार्लियामेंट स्टेट लेजिस्लेचर वाला कैसे स्ट्रक्चर होता है, ये वाला चैप्टर आप देख लीजिएगा। उसके बाद एग्जीक्यूटिव जुडिशरी का कैसे कैसे जो है फंक्शनिंग होती है, क्या स्ट्रक्चर है, क्या ऑर्गेनाइजेशन है, कितनी मिनिस्ट्रीज है डिपार्टमेंट की, प्रेशर ग्रुप्स क्या होते हैं, पीआईएल क्या होता है, तो ये सारे चैप्टर दिए हुए हैं लक्ष्मीकांत ने, शब्द देख के आप वहाँ से पढ़ सकते हैं, ठीक है। बाकी अपने पॉइंट वाइज कवर किया हुआ है जी एस टू की PLAYLIST में, उसमें देखिएगा, उसमें मैं कई सारे वीडियो भी फिर से डालूंगा, तो मेरा वाला वीडियो जरूर अपडेटेड वर्जन उसका देख लीजिएगा, ठीक है। आरपीए का जो 1950 और 51 वाला एक्ट है उसके बारे में पूरा बताया हुआ है, वो देख लीजिएगा। अब देखिए nine number point, tenth number point, ये क्या है, जितनी भी जो कॉन्स्टिट्यूशनल और जो रेगुलेटरी बॉडीज़ हैं वो सब। एक मैंने यूट्यूब में वीडियो बना हुआ है ऑल बॉडीज़ पापा वीडियो, आप अगर यूट्यूब में सर्च करेंगे ऑल बॉडीज़ पापा वीडियो, वो वीडियो मिल जाएगा, छः घंटे का, उसमें सारी जितनी भी बॉडी है सारी कवर हो जाएंगी, कोई उसमें कोई मटेरियल नहीं पढ़ना पड़ेगा, बस आप वो देख डालिए उसमें, ठीक। उसके बाद देखिए ये वाली जो चीज़ है ये करंट अफेयर वाला है पार्ट, गवर्नमेंट पॉलिसी, क्या क्या डेवलपमेंट हो रहे हैं बहुत सारे सेक्टर्स में, तो ये करंट अफेयर में कवर हो जाएगा। फिर जो डेवलपमेंट प्रोसेस है, क्या रोल होना चाहिए एनजीओ का, एसएचजी का क्या रोल होना चाहिए, कितने जो है ग्रुप्स और एसोसिएशंस होते हैं, डोनर्स, चैरिटीज़, ये सब चीज़ें, ये सब का जो है पार्ट हमने पॉइंट वाइज कवर कर रखा है। आप उसको पॉइंट वाइज देख लीजिएगा या फिर आप गूगल भी कर सकते हैं इसमें। अब इसके लिए एक एक पॉइंट के लिए कोई बुक पढ़ने की जरूरत नहीं है। पढ़ना मतलब मैं बता रहा हूँ वही साठ दिन में पढ़ना इतना इंपॉर्टेंट नहीं जितना लिखना इंपॉर्टेंट है। लिखने पे ज़्यादा फोकस करिए। जो पढ़ने वाली चीज़ है वो हम आपको दे देंगे। जो वेलफेयर स्कीम है ये भी वही करंट अफेयर वाला पार्ट हो गया, क्या क्या स्कीम है, क्या मैकेनिज्म है, इसके नोट्स हमने अलग ही दे रखे हैं, लेकिन ज़्यादातर इसमें चीज़ें करंट वाली ही आती हैं। इश्यूज रिलेटेड टू डेवलपमेंट और मैनेजमेंट कैसे होता है, हेल्थ, एजुकेशन, ह्यूमन रिसोर्सेज के लिए, ये भी ज़्यादातर करंट अफेयर से ही घुमा के पूछ लेंगे इसमें, ठीक है। ये हमने अलग से पॉइंट वाइज कवर कर रखा है। जो फिफ्टीन नंबर का पॉइंट है पॉवर्टी और हंगर, मतलब इसमें बहुत बेसिक सी चीज़ है कि ये क्या क्या होती है, क्या इश्यूज हैं, ये सब चीज़ें हमने बेसिक वाले जो पॉइंट है वो कवर कर रखे हैं। लेकिन जो क्वेश्चन अब का लेवल आ रहा है ना, वो बेसिक चीज़ें नहीं पूछ रहे हैं, वो एनालिटिकल पूछ रहे हैं, वो घुमा के पूछ रहे हैं। उसके लिए आपको बेसिक तो अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, लेकिन आपको आंसर राइटिंग करनी पड़ेगी। लगातार जो है हमने मॉडल आंसर दिए हुए हैं, प्लस मैं अभी फिर से अभी तो हमारा बात बताऊंगा लास्ट में, अभी मैं एक फ्री वाले जो प्रोग्राम मैं चालू करने जा रहा हूँ वो मैं बता रहा हूँ। यूपी पीसीएस और बीपीएससी के लिए मैं क्वेश्चन आंसर का जो है एक 2020 और 2019 को टारगेट करके डेली आंसर राइटिंग की सीरीज एक ला रहा हूँ, ठीक है। उसमें डेली मैं दो क्वेश्चन या तीन क्वेश्चन को करा करूँगा ताकि वो बना रहे, मतलब कंटिन्यूटी पाँच दस मिनट का वीडियो होगा, वो डेली डेली करेंगे। उसमें हम जो लेटेस्ट जितने भी इशू हैं सब कर लेंगे, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट वाले हैं। बाकी करंट अफेयर में तो हम लोग कवर कर ही लेंगे। ये वाला जो पॉइंट है, ई गवर्नेंस के क्या क्या इश्यूज होते हैं, क्या सक्सेस है, क्या लिमिटेशन है, ई चार्टर क्या होता है, ये सारी चीज़ें जो है क्या क्या इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स हैं गवर्नेंस के। इसके लिए अगर आप कोई आर्टिकल देखेंगे, कई सारे एडिटोरियल में निकलता रहता है बहुत सारी चीज़ें, उससे भी पढ़ सकते हैं। हमने पॉइंट वाइज कवर किया उससे भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। और या फिर जो है इसको गूगल भी कर सकते हैं। ज़्यादातर इसमें वही है जो लेटेस्ट स्कीम्स आती रहती हैं गवर्नमेंट की, जो गवर्नमेंट का न्यूज़ आती रहती है, प्लस जो करंट अफेयर वाला पार्ट है उसमें से, और मेनली जो है आंसर राइटिंग से ही हो पाएगा। सेवनटीन नंबर वाला पॉइंट हमने कवर किया है, civil services कैसे इमर्जिंग ट्रेंड्स क्या क्या आ रहे हैं, वो सारी चीज़ें डिस्कस की हुई हैं। फिर ये देखिए यहाँ से जो है इंटरनेशनल रिलेशन चालू हो गया है पूरा, यहाँ तक ट्वेंटी वन तक, एटीन नाइनटीन ट्वेंटी ट्वेंटी वन। इसमें ज़्यादातर इंटरनेशनल का करंट अफेयर पढ़ लीजिएगा, उतना जो है काफ़ी है। एक बेसिक आपको पता होना चाहिए इंडिया के रिलेशन क्या है नेबर कंट्रीज़ के साथ, पाकिस्तान के क्या क्या रिलेशन है, चाइना के साथ क्या रिलेशन है, ये सब मैंने बताया हुआ है इसमें। आप देखेंगे तो बेसिक चीज़ें पता चल जाएंगी इसमें, ठीक है। और बाकी जो जितना भी जो इंटरनेशनल करंट अफेयर है पिछले एक डेढ़ साल का, वो पढ़ डालिए, क्या क्या इशू चल रहा है चाइना से, क्या इशू चल रहा है पाकिस्तान से, ग्लोबल लेवल पे क्या इशू चल रहा है, यूरोपियन यूनियन से क्या इशू चल रहा है, ब्रिटेन से क्या चल रहा है, यूएस से क्या चल रहा है, रशिया से क्या चल रहा है, इसराइल से क्या चल रहा है, जहाँ पे मतलब इंडिया ज़्यादा डील करता है, जो बार बार हाईलाइट होता रहता है वो सब।
क्या क्या पॉलिसी है जो इंडिया को इफेक्ट कर सकती है, इंडियन डायस्पोरा को इफेक्ट कर सकती है, ये सारी चीज़ें। ये वाला ट्वेंटी वन नंबर पॉइंट जो ये है, इसमें इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन है, एजेंसी, उनका स्ट्रक्चर है। ये मैंने एक all international institutes of India organisation of sorry all international organisation वाला वीडियो बनाया था, उसको देख सकते हैं। उसको अपडेट करके मैं इसका फिर से वर्जन लाऊंगा बहुत जल्द। ट्वेंटी टू वाला पॉइंट यूपी से रिलेटेड है, पॉलिटिकल, एडमिनिस्ट्रेटिव, रिवेन्यू और जुडिशियल सिस्टम। बेसिक वही है, अगर आप परीक्षा वाणी में देख सकते हैं या फिर मैंने यूपीजी के पापा में कई सारे फैक्ट कवर कर रखे हैं वो, और इसके जो है स्पेसिफिक मैं एक वीडियो बना के अलग से दे दूंगा। ये फिर वही ट्वेंटी थ्री वाला करंट अफेयर है। करंट अफेयर कितना पढ़ना चाहिए, देखिए GS टू और GS थ्री ज़्यादातर ये करंट अफेयर का ही पार्ट है मेंस में। सिर्फ इसमें बेसिक पॉइंट आप अंडरस्टैंडिंग के लिए पढ़ सकते हैं, लेकिन क्वेश्चन वैसा आता ही नहीं है। वो क्वेश्चन ऐसा आता है कि उसमें लिखना ही पड़ेगा आपको। जो पॉइंट या वीडियो और जो पॉइंट और नोट दिए जाएंगे सिर्फ आप बेस उसमें बना सकते हैं, मेनली तो आपको आंसर राइटिंग करनी पड़ेगी। GS थ्री में जैसे पहला पॉइंट है इकोनॉमिक प्लानिंग इंडिया, तो मैंने फाइव ईयर्स प्लानिंग का पूरा वीडियो दे रखा है, उसको देख लीजिएगा, उसमें पूरा सब बताया हुआ है। नीति आयोग का पूरा वीडियो देख रखा है, एस जी जी का पूरा दे रखा है, वो पूरा वीडियो में करा हुआ है GS थ्री की PLAYLIST में। इश्यूज ऑफ पॉवर्टी वाला पूरा वीडियो दिया हुआ है, उसमें से देख लीजिएगा। गवर्नमेंट बजट, फाइनेंशियल सिस्टम, अब जब बजट आता है ना, देखिए बजट का इसमें ये है कंपोनेंट वाला, तो अगर आपने कभी बजट को ध्यान से देखा हो, बजट की साइड में कई सारे जो उसमें वो निकलते हैं, जो है एक होता है डॉक्यूमेंट पॉलिसी का, फिस्कल पॉलिसी का, ये सब वही सब चीज़ें क्या क्या होती हैं वो सब इसमें बताया गया है। लक्ष्मीकांत वाला चैप्टर पढ़ लेंगे तो उसमें भी हो जाएगा, वरना मैंने पॉइंट वाइज वीडियो बना रखा है, उससे देख सकते हैं आप। मेजर क्रॉप्स, ये सब वही एनसीईआरटी ज्योग्राफी में वैसे तो डिस्कस किया हुआ है। अगर आपने एनसीईआरटी ज्योग्राफी पढ़ी है ध्यान से तो आप जो है आराम से कर ले जाएंगे। आप मतलब कुल मिला के एनसीईआरटी ज्योग्राफी नाइन से लेकर ट्वेल्थ तक भी पढ़ लें तो काफ़ी हो जाएगा, GS वन में भी और GS थ्री में भी मिला के, या फिर मेजर क्रॉप ढूंढ के पढ़ लीजिए वहाँ से। इरिगेशन सिस्टम जो है, ई टेक्नोलॉजी, अब इसमें जो है ज़्यादातर करंट अफेयर का ही चीज़ें पूछी जाती हैं कि अभी क्या क्या जो है टेक्नोलॉजी डिस्कस हो रही है, क्या क्या एग्रीकल्चर के इश्यूज़ हैं। सब्सिडी के बारे में बात बार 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 बात होती रहती है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस के बारे में बार बार बात होती रहती है, पीडीएस के बारे में बात होती रहती है, उसी से रिलेटेड ऑब्जेक्टिव क्या है, फंक्शनिंग क्या है, लिमिटेशन क्या है, कैसे उसको रिवैम्प कर सकते हैं, ये सारे पॉइंट है, ये हमने कवर करवाए हुए हैं। आप चाहें तो उसमें वीडियो पूरा देख सकते हैं, ठीक है। फूड प्रोसेसिंग, ये ये वाली जो इसके क्या क्या इश्यूज हैं, क्या स्कोप है, सिग्निफिकेंस है, जितने पॉइंट मतलब हमने इसमें बेसिक बताया अपने GS थ्री में PLAYLIST में, लेकिन आपको इसमें करंट अफेयर के साथ पहली बात तो मैशअप करना पड़ेगा, फिर आंसर राइटिंग करनी पड़ेगी, तभी इसमें कुछ बात बन सकती है। लैंड रिफॉर्म्स का पूरा वीडियो बनाया हुआ है, आप उसमें से देख सकते हैं, काफ़ी पूरा मतलब जो बेसिक पॉइंट कवर किए हुए हैं। एलपीजी का क्या है इकोनॉमी पे, अभी मैं एनसीईआरटी की इकोनॉमी मोस्ट प्रोबेबली फरवरी के एंड तक या फिर मार्च के फर्स्ट वीक तक एनसीईआरटी इकोनॉमी नाइन से लेकर ट्वेल्थ तक का पापा वीडियो दे दूंगा, तो खुद बना रहा हूँ मैं। अगर आपने वो वाला पॉइंट देख लिया तो इसमें GS थ्री के कई पॉइंट उसमें कवर कर दूंगा मैं, ठीक है। तो वो वाला आप जरूर देख लीजिएगा, उसमें से हो जाएंगे काफ़ी। मेंस वाले लोग के लिए बता रहा हूँ मैं ये।
प्री वालों को तो देखना ही है। इंफ्रास्ट्रक्चर एनर्जी में, पोर्ट में, रोड में, एयरपोर्ट में, रेलवे में क्या क्या जो है इंप्रूवमेंट हुए हैं। बजट का तीन घंटे का मैंने वीडियो बनाया था, वो ज़रूर देख लीजिएगा। लेटेस्ट उसमें सारे जो है मैंने स्पीच के साथ साथ पूरे डॉक्यूमेंट को पूरा जो है दिखा के पूरा एनालाइज किया है, पूरे डिटेल्ड एनालिसिस। फिर ये वही टेंथ नंबर वाला पॉइंट, इलेवन नंबर वाला पॉइंट, ट्वेल्व नंबर वाला पॉइंट, ये सब करंट अफेयर का पार्ट है। Science and technology current affair, current affair में कवर हो जाएगा। फिर थर्टीन नंबर वाले में अगर आप देखेंगे environment ecosystem, conservation of wild life, ये biodiversity, environment pollution, degradation, environment impact assessment, ये वाले जो है टॉपिक पढ़े जा सकते हैं। शंकर है इसका पापा वीडियो हमारे चैनल पर पड़ा हुआ है, वो आप देख सकते हैं इसके लिए, ठीक है। इसकी पीडीएफ जो है मैं मेंस के पेड ग्रुप में दे दूंगा, आप चाहें तो उसको पढ़ सकते हैं। उसमें से मतलब बहुत ज़्यादा हो जाएगा, हालांकि वो ये वाली चीज़ें पढ़ी जा सकती हैं। लेटेस्ट जो इशू है वो वाला पढ़िए, मतलब ये भी एक तरह से करंट का ही पार्ट है। डिजास्टर का पूरा कोर्स एक पड़ा हुआ है, हमने चैनल पर बनाया हुआ है डिजास्टर मैनेजमेंट पापा वीडियो, उसमें सब कुछ कराया हुआ है, वो आप देख लीजिएगा, उसका पीडीएफ आपको पेड ग्रुप में दे दिया जाएगा। फिर ये वाले जो पॉइंट है, इंटरनेशनल सिक्योरिटी के क्या क्या चैलेंजेस हैं, ये भी ज़्यादातर कहाँ का पार्ट है, करंट का ही पार्ट है, जो करंट में चल रही है वो सब चीज़ें, ठीक है। ज़्यादातर आंसर राइटिंग वाला पार्ट है। इंडिया के इंटरनल सिक्योरिटी के चैलेंजेस क्या क्या हैं, टेररिज्म हो गया, करप्शन हो गया, इंसर्जेंसी हो गई, ये सब। इस पर एक वीडियो चाहिए होगा, ये मैं दे दूंगा। इन दोनों पे एक्चुअली चाहिए होगा, नोट्स तो हमने दिए हुए हैं, इसके वीडियो नहीं दिए हुए हैं, ये देने पड़ेंगे। सेवनटीन्थ वाला मैं वीडियो दे चुका हूँ ऑलरेडी, आप GS 3 की PLAYLIST ले देख लीजिएगा, पूरा पॉइंट कवर किया हुआ है, मैंने खुद दिया हुआ है ये। फिर ये जो है एटीन नंबर वाला पॉइंट यूपी इकोनॉमी, इसमें क्या है, यूपी का बजट आपको पढ़ना पड़ेगा, अगर आ गया तो, नहीं आया तो पिछली बार वाला ही काम आएगा। प्लस बाकी जो यूपी में इंपॉर्टेंस क्या है एग्रीकल्चर की, इंडस्ट्री की, इंफ्रास्ट्रक्चर की, फिजिकल रिसोर्सेज की, ह्यूमन रिसोर्सेज की, स्किल डेवलपमेंट की, यूपी की गवर्नमेंट स्कीम क्या क्या है, आपके गवर्नमेंट प्रोग्राम क्या है, वेलफेयर स्कीम है, ये सारा जो है यूपी जीके का पार्ट है, ठीक है। तो या तो आप जो है यू परीक्षा वाणी से ले सकते हैं, या फिर हमने जो पॉइंट वाइज दिया हुआ है उससे पढ़ सकते हैं, ठीक है। घटना चक्र की भी आती है, उससे भी पढ़ सकते हैं। फिर ये नाइनटीन नंबर पॉइंट है, क्या क्या इश्यूज हैं एग्रीकल्चर में, हॉर्टिकल्चर, फॉरेस्ट्री और एनिमल हस्बेंड्री। इसमें देखिए ये जो है इशू जो एग्रीकल्चर वाले हैं बहुत दिनों से वही इशू है, मतलब जो नए वाले होते हैं बहुत कम इशू नए क्रिएट हो पाते हैं। वही जो है लैंड फ्रेगमेंटेशन होता जा रहा है, वही लगातार केमिकल फर्टिलाइज़र का जो है यूज़ बढ़ने से फर्टिलिटी डाउन होती जा रही है, जो किसानों की आय है वो नहीं बढ़ पा रही है, उनको पूरा जो है जितना वो लोग लगाते हैं उतना वो उसका प्रॉफिट नहीं मिल पा रहा है, वही घुमा फिरा के है। फिर जो है मिडिल मैन का क्या रोल है, मिडिल मैन पूरा पैसा खा जाता है, सब्सिडी उनको देनी पड़ रही है, बहुत सारे इशूज़ हैं, उनकी पूरी लिस्टिंग है। या तो आप जो है हमारा वीडियो देख लीजिए उससे हो जाएगा, या नोट कर लीजिएगा, मैं इसका एक अलग वीडियो बना दूंगा। बेसिक जो इश्यूज़ हैं वो सारे कलेक्ट करके हमने ऑलरेडी नोट्स बनाए हुए हैं, वीडियो बनाना बाकी है उसका। Law and order, civil defence और ये स्पेशल रेफरेंस टू यूपी में, वही यूपी में जो यूपी जीके वाला पार्ट है, क्या क्या जो है चल रहा है यूपी में, क्या क्या पॉलिसीज़ हैं, ये सब।
इसका भी एक वीडियो मैं बना दूंगा, पॉइंट वाइज जो है लेक्चर हो चुके हैं। GS 4 के लिए हमने पूरी की पूरी PAYLIST बना रखा है। GS 4 का पापा वीडियो भी बना चुका हूँ मैं, GS 4 एथिक्स। इसमें लेकिन एक चीज़ है, बेसिक का बनाया है अभी, जो बेसिक पॉइंट है जितने भी लिखे हुए हैं कि एटीट्यूड क्या होता है, जैसे पिछली बार एटीट्यूड पे ही क्वेश्चन पूछ लिए थे 3-4, ठीक। फिर उसमें जो है ये मतलब जितने इसमें टर्म लिखे हैं ना, एटीट्यूड, एप्टीट्यूड क्या होता है, फाउंडेशनल वैल्यूज़ क्या है, इंटीग्रिटी क्या होता है, इम्पार्शियलिटी क्या होता है, ये आपको लिखना आना चाहिए। मतलब एग्जैक्टली होता क्या है, इसकी, अ, नोट्स हैं हमारे, हमारे ले लीजिए या फिर कहीं से और पढ़ लीजिए, जी सुब्बा राव की बुक आती है वहाँ से पढ़ लीजिए, जो जो इसमें पॉइंट दिए हुए हैं, किसी और का कंपाइलेशन आपको मिल जाए वहाँ से पढ़ लीजिए, लेकिन गूगल से कर लीजिए। लेकिन आपको ये वाले जो टर्म है ना, ये सब कर लीजिए। मतलब आपसे पूछ डायरेक्टली पूछे गए थे पिछली बार क्वेश्चन कि एप्टीट्यूड होता क्या है, ये सारे क्वेश्चन आप जो है GS 1 2 3 4 के मैंने पेपर दिए, देख लीजिएगा। अब देखिए ये वाला जो पॉइंट बहुत वेग है, contribution of moral thinker and philosopher from India and world. अब इसमें तो मतलब नहीं जा सकते हैं आप, लेटेस्ट में जो चर्चित होगा उसी का कर सकते हैं, क्योंकि ऐसे तो हजारों लोग हैं। बाकी जो ये वाले पॉइंट है ये हम ऑलरेडी बेसिक वाले कवर करा चुके हैं, जो पबेड वाले हैं उनको ये पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अ, बाकी जो लोग हैं उनके लिए हमने वीडियो में बताया हुआ सारी चीज़ें, जो बेस पॉइंट है। प्रॉबिटी इन गवर्नेंस क्या होता है ये सब भी हम बता चुके हैं, क्या करप्शन है, क्या चीज़ें हैं, ये सारी चीज़ें। इसका एक बेसिक जो है कोर्स पूरा बना हुआ है पापा वीडियो में, जो इसके इम्प्रूवमेंट होंगे, जो एडिशनल वीडियोज़ होंगे वो दे दूंगा। और मैं इसमें भी सोच रहा हूँ मैं खुद फिर से बना लूँ। एथिक्स वाला जो है काफ़ी इंटरेस्टिंग होता है पढ़ाना, कई सारी केस स्टडी होती हैं, ये सब हम लोग करेंगे। ये मैं चालू करने जा रहा हूँ, मतलब जो पुराना वाला है तब तक आप देखिए उसको, लेकिन इसमें पूरा जो है कोर्स मैं खुद ही करूँगा इसका। और प्लस केस स्टडीज होती हैं, केस स्टडी बड़ी इंटरेस्टिंग होती है। केस स्टडी के लिए जो है आप पहली बार तो पिछली बार कोई पूछे नहीं गए थे 2018 में इसमें, लेकिन यूपीएससी की केस स्टडी बड़ी अच्छी होती है, आप उनको ज़रूर पढ़िए। GS 4 का हमने पूरा पेपर दिया हुआ है 2014 से 18 तक, वो आप ज़रूर करिए। लास्ट में अगर आप समराइज़ करें तो क्या क्या करना है, डेली 2 घंटे आंसर राइटिंग करनी है, ठीक है। GS 1 2 3 4 की स्टडी फॉर civil services की PAYLIST देखनी है, प्लस हिंदी की PAYLIST देखनी है। अभी हम 9 मॉडल ऐसे देंगे अपने पेड ग्रुप में, उनके वीडियो देंगे, वो देखने हैं आपको। आंसर राइटिंग, जो मॉडल आंसर की आंसर राइटिंग है उसका वीडियो हमने बना के रखे हुए हैं, 2018 मेंस के लिए बनाए थे, 2019 के लिए भी बहुत ज़रूरी है। उसमें पूरा आंसर राइटिंग कैसे लिखते हैं, क्या करते हैं, ये सब बताया गया है, वो ज़रूर देखना है। यूपीएससी जो आपके जीएस के पेपर आए थे 2014 से लेके मेंस के, वो वाली PAYLIST बनी हुई है, वो देखनी है। इतना तो करना ही करना है। उसके अलावा करंट की अगर आप बात करें तो करंट का मैंने आपको बता दिया, जून 2019 से लेके जनवरी 2020 तक का अभी हमने जो है हमारे एक एडुकेटर बना रहे हैं। उसमें क्या क्या कर इंक्लूड करेंगे, PIB, the Hindu, Indian Express, Yojana, Kurukshetra, ठीक है, और प्लस और भी जो इधर उधर की न्यूज़ है वो पूरा हम टॉपिक वाइज बनाने जा रहे हैं। वो जो है उसका मेन टारगेट है UPPCS 2019 का मेंस, यूपीएससी 2020 का प्रीलिम्स और UPPCS 2020 का प्रीलिम्स। ये जो है ये हम पहले ये वाला कवर करेंगे पूरा, फिर मंथली हम ये दिया करेंगे डिटेल्ड करंट अफेयर का, उसमें P I B, the Hindu, Indian Express, Yojana Kurukshetra, तो ये अब मतलब कंटिन्यू चलेगा। जैसे मंथली आपको एक वो मिलता है M C Q plus one liner का, जो कि वन डे एग्जाम्स के लिए होता है, वो पी सी एस के लिए भी होता है, हालांकि पी सी एस की प्री के लिए होता है वो, लेकिन अब हम जो है मंथली ये वाला भी देंगे। अभी इस पे काम चल रहा है, करंट अफेयर उतना देख लेंगे तो हो जाएगा, ठीक है। नहीं भी अगर आपको हमारे से नहीं देखना है तो कहीं से भी आप जो है करंट अफेयर, जैसे 20 अप्रैल से पेपर चालू है ये UPPCS में इसका, तो आप करीबन जून 2019 से लेके फरवरी 2020 तक का करंट अफेयर कहीं से लेके डिटेल पूरे जरूर पढ़ लीजिएगा अगर आपको हमसे कोई दिक्कत हो तो। अब उसके बाद देखिए, अभी जो है अभी तक कुछ लोगों ने ऑप्शनल ही नहीं चूज़ किया होगा, मतलब चूज़ भी नहीं किया होगा। अभी आपको मेंस के फॉर्म में ऑप्शनल भरना होगा, क्योंकि अब ऑप्शनल 60 दिन बचे हैं। अब ऐसा तो है नहीं कि सोशल वर्क है या फिर डिफेंस है, वो दोनों ऑप्शनल होते तो एक महीने में हो जाते। अब जो है एक बहुत समस्या आ रही है कि ऑप्शनल कौन सा लेना चाहिए। पहला तो ये क्वेश्चन है कि अगर आपका पहले से कोई ऑप्शनल है तो उसको प्लीज़ मत बदलिएगा, बहुत ही जो है ये डेंजरस रिस्की डिसीजन हो जाएगा, नहीं बदलना है, जो है उसी को करना है, ठीक है, नहीं बदलिएगा अगर सही बात सिलेक्ट होना है। मतलब आप इधर उधर करोगे, स्विच मारोगे इधर से उधर, फालतू में जो पहले मेहनत कर रखी वो बर्बाद हो जाएगी। ऑप्शनल में करना क्या है वो समझिए। अगर कुछ ना हो पाए, कोई भी ऑप्शन आपने लिया हो, मान लीजिए आप जो है उसके पिछले 10-15 सालों के पेपर उठाओ, उनके कम से कम जितने जो लिखित वाले आंसर है वो देखो कि कैसे पैटर्न आता है और उनको कर लो 10-15 साल के, कम से कम इतना कर लेना। इसके अलावा आप क्या कर सकते हो, ऑप्शनल मान लीजिए कोई भी ऑप्शनल है आपका, आपने देखा होगा इतनी सारी, इतना बड़ा इंडिया है, बहुत सारी कोचिंग चलती हैं, कोई हिस्ट्री करा रहा है, मतलब जो भी, अगर मान लीजिए आपका हिस्ट्री ऑप्शनल है, ठीक है, पहली बात तो ऑप्शन बदलना नहीं है, तो हिस्ट्री से रिलेटेड मार्केट में जितनी भी टेस्ट सीरीज़ है, चाहे वो हमारी हो या किसी एक्स की हो, वाई की हो, जेड की हो, जितनी टेस्ट सीरीज जितने लोगों ने निकाली है, आप जो है उसकी पीडीएफ से पढ़, उसकी पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए। पिछले 2-3 सालों में जो भी उसने क्वेश्चन कराए हैं टेस्ट सीरीज में, वो मॉडल आंसर भी दिया होगा पक्का, तो वो वाला जो है निकाल के आप पढ़ना चालू कर दीजिए। पीडीएफ मिल जाएगी, टेलीग्राम में कई सारे जो है चैनल है देते हैं, आप हम हम भी दे देंगे आपको, अगर आप मांगेंगे तो हमसे वीडियो में बता दीजिएगा, कई सारी पीडीएफ हम खुद दे देंगे जो हमारा टेलीग्राम है। या फिर अगर आपको ना मिले तो आप गूगल करके जो है कई सारे लोग मुखर्जी नगर में बेचते हैं, उनका नंबर मिल जाएगा आपको, उन नंबर पे कॉल करके आप डायरेक्टली मंगवा सकते हैं, ठीक है, अगर आप जो है बाहर रहते हैं कहीं, वरना हमारा टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, जो हमको मिलती जाएगी जिसकी भी जो है मेंस के लिए अगर ज़रूरी होगी हम उसको अलग से जो है फ्री में टेलीग्राम में देते जाएंगे, क्योंकि वो दूसरे का कॉपीराइट है, उसमें अगर हमारी कोई टेस्ट सीरीज होती है तो हम ज़रूर देते हैं, ठीक है। ऑप्शनल के लिए एक दूसरी चीज़ ये है कि एवरग्रीन ऑप्शनल जो होते हैं वो लेने चाहिए। अगर आपने मतलब मान लीजिए अभी तक कुछ पढ़ा ही नहीं है और अब अब आपको भरना है, तो आप मेरे हिसाब से ऐसे ऑप्शनल भरिएगा जैसे P S I R. P S I R जो है, पी एस I R की पूरी complete study material you video wise study for civil service पड़ा हुआ है, आप आराम से देख सकते हैं। 160 वीडियो हैं, अगर आपको थोड़ी मेहनत ज़्यादा कर लें, 3-4 घंटे वीडियो डेली देख लें, तीन चार नहीं बल्कि ज़्यादा देखने पड़ेंगे, आठ दस वीडियो देखने पड़ेंगे तो आराम से कवर हो जाएगा, ठीक है। पी एस I R का हो सकता है, पबड का भी पूरा कोर्स हमारे में पड़ा हुआ है, हिंदी लिटरेचर ऑप्शनल का भी पूरा जो है वीडियो सीरीज़ पड़ी हुई है, उसका पापा वीडियो रिलीज़ करने वाला हूँ। ये तीन ऑप्शनल हमारे पास है। एक हिस्ट्री ऑप्शनल के लिए भी कुछ वीडियो पड़े हुए हैं, अगर चाहे तो आप देख सकते हैं, ठीक है। इनके लेकिन पूरा कंप्लीट नहीं है history. P S I R complete है, पबेड कंप्लीट है। पबेड में मतलब ये है कि कॉन्सेप्ट पूरे बताए गए हैं, बुक तो पढ़नी पड़ेगी, और ये हिंदी लिटरेचर का भी ऑलमोस्ट सारे कॉन्सेप्ट बताए गए हैं, ठीक है। ये है चार हमारे स्टडी फॉर civil services में। कोई और अगर अच्छा एडुकेटर मिला, लोग जो है मैं उनको रखता तो हूँ लेकिन वो ऑप्शनल पूरा करना बहुत मुश्किल होता है, तो लोग कंप्लीट नहीं कर पाते हैं, तो इस हिसाब से है ये। अच्छा ऑप्शनल एक चीज़ और है, कैसा ऑप्शनल लेना चाहिए मेरे हिसाब से, जो ये वाले ऑप्शन जैसे मैथ हो गया, केमिस्ट्री हो गया, फिजिक्स हो गया, मैकेनिकल इंजीनियरिंग, ये वाले अवॉइड करिए कि इसको मत लीजिए क्योंकि फ़ायदा नहीं होगा, एक्स्ट्रा मेहनत है और इसमें जीएस का कोई फ़ायदा नहीं है। बाकी अगर आप, आप देखिए जो मेंस का स्ट्रक्चर देखिए, जीएस के चार पेपर हैं, दो दो सौ नंबर के हैं, तो आठ सौ नंबर की तो जीएस है, ठीक है। ऑप्शनल कितने का है आपका, दो दो सौ नंबर के दो पेपर, यानी कि चार सौ नंबर का आपका ऑप्शनल हो गया। बाकी हिंदी के डेढ़ सौ, एसे के डेढ़ सौ। तो आप ये समझिए अगर आप ऑप्शनल चार सौ नंबर का ऐसा ले लें जो आठ सौ नंबर में भी मदद कर दे। ऐसे कौन से ऑप्शनल है, एक तो पबेड है, एक है पी एस I R, एक है हिस्ट्री, एक है ज्योग्राफी, सोशोलॉजी, एंथ्रोपोलॉजी, ये सब है। छोटे ऑप्शनल कौन से होते हैं जो जल्दी कवर हो सकते हैं, मेरे हिसाब से सोशोलॉजी है, सोशल वर्क से मिलता जुलता भी है, सोशल वर्क वाले सोशोलॉजी ले सकते हैं, ठीक है। सोशोलॉजी की कुछ वीडियो सीरीज पड़ी हुई है हमारे में, कोशिश करूँगा कि इसको पूरा करवा दूँ, ठीक, या फिर इसकी टेस्ट सीरीज चला दूँ, मतलब मैं खुद ही सोच रहा हूँ सोशोलॉजी का पूरा बना दूँ, क्योंकि मैंने सोशल वर्क वाले पूरे बनाए हुए हैं वीडियो, ठीक है। तो सोशोलॉजी ले सकते हैं, एंथ्रोपोलॉजी ले सकते हैं, साइकोलॉजी ले सकते हैं, और ये वाले जो है छोटे-छोटे होते हैं ऑप्शन, बाकी तो बड़े ही है, ज़्यादातर तो बड़े ही है। ऑप्शनल में बस ये ज़रूर ध्यान रखिएगा, कुछ ना हो पाए तब कम से कम लास्ट दस सालों के पेपर, ठीक, यूपीएससी के प्लस जहाँ जहाँ बोर्ड के आपको मिल जाए, बीपीएससी के मिल जाए वो लगा डालो, प्लस जितनी भी जो टेस्ट सीरीज़ हुई है, जितनी कोचिंग की दो तीन सालों की, सबकी टेस्ट सीरीज़ मॉडल आंसर मंगा के देख डालो उनको, जितना पढ़ना हो पढ़ डालो सारे, इतना तो कम से कम कर ही लो। अब जो उसमें जो है मान लीजिए जो ऑप्शनल का सिलेबस है, उसके सिलेबस पॉइंट वाइज कम से कम एक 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 बार अंडरस्टैंडिंग जरूर होनी चाहिए कि मतलब कोई पॉइंट में अगर वो डायरेक्टली पूछ ले, कम से कम बता तो सको कि इसमें है क्या। मतलब पहला पेपर ज़्यादातर थ्योरी बेस्ड आता है जितने भी ऑप्शन है, दूसरा पेपर एनालिटिकल आ रहा है, उसमें थोड़ा सा जो है घुमा सकता है, लेकिन उसके लिए बेस होना ज़रूरी है। अब साठ दिन में पूरा ऑप्शनल तो पढ़ा नहीं जा सकता है, इतने बड़े बड़े ऑप्शन है, कम से कम इतना ज़रूर करना जो बताया है। या फिर इन सब ऑप्शनल के कई सारे जो है शॉर्ट नोट भी मिल जाते हैं, वो आप मार्केट से ले सकते हैं, मुझे जिसके जिसके मिलते जाएंगे मैं देता जाऊंगा। ऑप्शनल देखिए, अगर आप 2020 की तैयारी कर रहे हैं, ऑप्शनल के लेने के लिए कई सारे फैक्टर होते हैं। पहली बात तो उसकी मटेरियल की अवेलेबिलिटी कितनी है, मतलब अगर वो आपने हिंदी मीडियम में इंग्लिश मीडियम में लिया है तो है वो, मतलब है मिल जाएगा मटेरियल कि नहीं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर उसके है मार्केट में कि नहीं, आंसर के साथ है कि नहीं, उसमें जो है आपको आ, कितना रिजल्ट आ रहा है ये सब देखना है कि मतलब कितना नंबर आते हैं उसमें कि नहीं आते हैं, उसका कोई अगर वीडियो पूरी सीरीज़ पड़ी हुई है कि नहीं पड़ी हुई है, उसमें सबसे बड़ा आपका इंटरेस्ट है कि नहीं, मतलब वो ऐसा है क्या कि अगर आप आठ दस घंटे पढ़ लें उसके बाद भी जो है उसमें पढ़ने में इंटरेस्ट आता रहे, ऐसा है कुछ? वैसे तो पढ़ाई में इंटरेस्ट आता ही नहीं है, लेकिन फिर भी कोई पर्टिकुलर सब्जेक्ट होते हैं जिसमें जो है आपको इंटरेस्ट आने लगता है। अगर आपकी जो है वो हॉबी है, इंटरेस्ट है, तो ज़रूर उसको लेना चाहिए। इवन अगर आपका इंटरेस्ट मैथ्स में है, मैथ्स आपको लगता है बहुत ही अच्छी है, मैथ्स ऑप्शनल ज़रूर लीजिए, कि आपको लगता है कि आपको उसमें कोई नहीं हरा सकता है तो फिर तो ज़रूर लीजिए। ये कुछ फैक्टर्स होते हैं तभी ऑप्शन लिया जा सकता है। इंटरेस्ट है कि नहीं, उसका स्टडी मटेरियल है कि नहीं, मार्क्स आते हैं कि नहीं, और उसमें जो है आप कर पाएंगे कि नहीं, सिलेबस कितना है उसका। अगर 2020 के लिए कर रहे हैं तो अभी से प्रिपेयर करना चालू करिए। सिलेबस जो है जैसे P S I R, pub ed, history, geography, ये सब बड़े बड़े सिलेबस हैं, इसमें पाँच छः महीने से कम में नहीं हो सकते हैं ये, ठीक है। पूरा पूरा सिलेबस करने के लिए आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, तो अभी से लग जाइए। ये है पूरा कुल मिला के स्ट्रेटजी, ठीक है। अब आपको बता दूं कि करीबन जो साठ दिन बचे हैं इसमें मैं आपको, मैं खुद इसमें करवाऊंगा सौ क्वेश्चन मेंस के मॉडल आंसर में लिख के करवाऊंगा आपको, ठीक है। पहला तो ये ये इनिशिएटिव फ्री रहेगा बिल्कुल। इसमें मैं बोर्ड पे आपको पूरा आंसर बताऊंगा क्या क्या जो है पॉइंट लिखे जा सकते हैं, और या फिर इसी में यहीं पे बता दूंगा, आप उसमें उस हिसाब से पॉइंट्स आपको समझ में आ जाएंगे। नौ ऐसे हम लोग देंगे अभी आपको, उसके वीडियो पूरे देंगे, ठीक है। दो हमारे UPPCS MAINS के 2019 के दो पेड ग्रुप चल रहे हैं, उसमें नया ग्रुप नहीं खुलेगा, उसी में ज्वाइन किया जाएगा। पुराना मटेरियल आपको पूरा दे दिया जाएगा, पुराने जो आंसर आपको दिए जा चुके हैं आप उसमें आंसर राइटिंग करेंगे तो उस पर फीडबैक मिल जाएगा, ठीक है। सब कुछ दे दिया जाएगा, अरे उसको कोई टेंशन नहीं, लेकिन नया नहीं चलाया जाएगा क्योंकि वो चल रहा है, उसको जो है अलग से करके पूरा ग्रुप, पूरी स्ट्रेटजी अलग से बनानी पड़ती है, सब कुछ मिलेगा। एक 2019 का है कंप्लीट पेड ग्रुप, ठीक है, इसमें आपकी फीस है 9000। इसमें जो G S one two three four के जितने भी पॉइंट वाइज नोट्स हैं, जो बेसिक बेसिक पॉइंट मैंने बताया था आपको, वो हम लोग देते हैं इंग्लिश हिंदी दोनों में। प्लस करीबन जो है चार चार मॉक टेस्ट है G S one two three four के, वो हमने दिए हुए हैं पूरे आंसर राइट मतलब मॉडल आंसर के साथ ये हमने दिए हुए हैं आपकी प्रैक्टिस के लिए कि आप उसमें करते रहो। इसके अलावा हम इसमें डेली दो क्वेश्चन देते हैं सुबह बाईलिंगुअल भाषा में, मतलब दोनों भाषाओं में, हिंदी इंग्लिश दोनों में, और आपको शाम तक जो है वो उसका मॉडल आंसर देते हैं और फिर उसकी पर्टिकुलर हर एक स्टूडेंट की इंडिविजुअल कॉपी चेक करके फीडबैक उसमें आंसर राइटिंग में मिलता है। तो ये होता है। और इसी में जो है नौ ऐसे भी आपको मिल जाएंगे अलग से, वैसे तो ऐसे इसमें नहीं थे, लेकिन ऐसे की पीडीएफ दे दूंगा मैं इसमें। इसमें इतनी चीज़ें थी कंप्लीट आपको मटेरियल पॉइंट वाइज, प्लस आपको model answer G S one two three four के मॉडल पेपर, मतलब पूरे मिला के चार चार, मतलब बीस बीस क्वेश्चन के सेट पूरे टोटल मिला के हमने दिए हुए हैं वैसे वो, ठीक। और उसी में 125 वर्ड वाले क्वेश्चन भी है, 200 वर्ड वाले क्वेश्चन भी है।
डेली जो हम दो क्वेश्चन देते हैं, एक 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 सौ पच्चीस का देते हैं, एक दो सौ का देते हैं, ताकि उसी हिसाब से आपकी तैयारी होती रहे। डेली एक ही दिन में फीडबैक, आंसर राइटिंग, model answer सब मिल जाता है, ठीक है। इसी वाले जो 9000 का ग्रुप है, इसी में आपको हिंदी के नोट्स भी मिल जाएंगे, हिंदी के तीन पेपर भी करवा दिए जाएंगे, हिंदी के कंप्लीट नोट्स, एसे के लिए टॉपिक बता दिए जाएंगे, गाइड कर दिया जाएगा। एसे राइटिंग वहाँ यहाँ पे नहीं होगी। एसे की पीडीएफ जरूर यहाँ पे मैं शेयर कर दूंगा। एक तो ये ग्रुप है पूरा, ठीक है। उसके अलावा एक दूसरा ग्रुप है हमारा 2019 का मेंस का टेस्ट सीरीज़ ग्रुप। ये है टोटल मिला के 7800 रुपये का। इसमें 12 टेस्ट सीरीज़ होंगी, तीन होंगी GS 1, तीन GS 2, तीन GS 3, ठीक है, और तीन जो है GS 4। इसमें क्या किया है, जो GS 1 का पूरा सिलेबस है हमने उसको तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया है, तीन टेस्ट होंगे उसमें। ऐसे GS 2 को किया है, ऐसे GS 3 को किया है, ऐसे GS 4 को किया है। तो इसमें आपको 12 टेस्ट सीरीज प्लस नौ एसे, नौ ऐसे मॉडल ऐसे मिलेंगे, सब कुछ बाइलिंगुअल मिलेगा, वीकली टेस्ट होता है। तो आप अभी ज्वाइन कर लीजिए इसको, जो वीक छूट गए आपके, आपको उसका क्वेश्चन मॉडल आंसर मिल जाएगा, और प्लस अगर आप उसको लिख के देंगे तो आंसर फीडबैक मिल जाएगा, कितने नंबर आपके आए, क्या क्या पॉइंट मिसिंग है, बिल्कुल जो है इंडिविजुअल क्वेश्चन वाइज आपको फीडबैक मिलेगा। तो ये दो पैकेज है, अगर आप चाहें तो दोनों भी कर सकते हैं, दोनों में अलग अलग लोग हैं क्रॉस चेक करने वाले, तो आंसर राइटिंग और ज़बरदस्त तरीके हो जाएगी। वरना अगर आप जो है एक इनमें से कोई भी कर सकते हैं। टेस्ट सीरीज़ वाला ग्रुप आप कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे मेनली वैसा पे, पेपर हम बना रहे हैं जैसा एग्जाम में आएगा फाइनली, जैसा आपका 2019 के मेंस में आएगा, बिल्कुल वैसा 20 का क्वेश्चन का सेट होगा, 10 क्वेश्चन उसमें 125 वाले, 10 क्वेश्चन आपके 200 वर्ड वाले, बिल्कुल वैसा ही होगा बाइलिंगुअल जैसे आता है एग्जाम में। आप बिल्कुल वैसे ही जो है लिख के देंगे पूरे 20 क्वेश्चन एक साथ एक हफ्ते में, उसमें पूरी जो है कॉपी चेक करके आपको पॉइंट वाइज फीडबैक दिया जाएगा, कितने नंबर है ये सब बताया जाएगा, आंसर राइटिंग टिप्स दी जाएंगी, प्लस 9 ए से दिए जाएंगे। तो दो ग्रुप है हमारे, आप इसमें जो भी चाहें ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा एक और वीडियो है, उसमें पेड ग्रुप की पूरी बाकी डिटेल दी हुई है, आप उसको जो है देख लीजिएगा, उसमें सब बताया हुआ है मैंने, ठीक है। अगर नहीं भी पेड ग्रुप ज्वाइन कर पा रहे हैं तो भी मैं बता दूं आपको GS 1 2 3 4 की प्लेलिस्ट देख लीजिएगा, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी सारी। प्लस आपको हिंदी का जो है मैंने प्लेलिस्ट बताई वो देख लीजिएगा। UPPCS 2018-19 के मॉडल पेपर जो हमने डिस्कस किए हैं उसकी प्लेलिस्ट देख लीजिएगा, और UPSC 2014 से लेकर 18-19 तक के GS 1 2 3 4 के जो पेपर है मेंस वाले वो देख लीजिएगा। प्लेलिस्ट जरूर देख लीजिएगा, इसमें सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है। और अभी जो मैं आंसर राइटिंग चालू करूँगा उसको लिए भी, उसको भी इसी मॉडल पेपर में जो हमने करवाए थे इसी में मैं जोड़ता जाऊँगा। तो ये वाली प्लेलिस्ट जितनी भी है मेंस के लिए ज़रूरी, वो मैं आपको बता इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिख दे रहा हूँ, आप इसमें देख लीजिएगा, ठीक है। कोई भी जानकारी आपको पेड ग्रुप के लिए लेनी है, eight five eight five six four double eight zero five three zero, nine six nine six zero six six zero eight nine पर कॉल करके ली जा सकती है। फीस में कोई डिस्काउंट कोई कुछ नहीं हो सकता है, वन टाइम फीस है, नो रिफंड है, सारा कुछ TELEGRAM में होगा, कोई और मटेरियल या माध्यम नहीं है यहाँ पे। जो कंप्लीट पेड ग्रुप होगा उसमें दो पेड ग्रुप होंगे, एक होगा मटेरियल देने का, उसी में आपको करंट अफेयर भी कवर करवा दिया जाएगा पूरा। जो करंट अफेयर हम अभी सीरीज़ बनाएंगे उसकी पीडीएफ भी उसी में मिल जाएगी, ठीक है। प्लस वो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट होंगे मेरे पास पीडीएफ को, सब मैं उसी में देता जा रहा हूँ, मतलब देता जाऊँगा। अभी अब, अब तो जो है लोग एक्टिवेट हुए हैं तो और तेज़ी से उसमें काम चलेगा, ठीक है। जो टेस्ट सीरीज़ वाला ग्रुप है उसमें सिर्फ आपको बारह test series with model answer plus फीडबैक, आंसर राइटिंग फीडबैक और नाइन ए से मिलेंगे बस, इसके अलावा कुछ नहीं मिलेगा, ठीक है। बाकी तो ये सेवन थाउजेंड एट हंड्रेड का है, ये 9000 का है टोटल मिला के, ठीक है। प्लस बाकी जो फ्री के प्रयास हैं वो चलते रहेंगे। जितनी जो PPAYLIST ज़रूरी है G S one two three four की, हिंदी की, मॉडल आंसर की, UPSC 2014 से 18 तक के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की, और प्लस जो करंट अफेयर अभी हम बनाएंगे ये सब आपको देते जाएंगे। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ मैं, ठीक है, उसमें आप PPAYLIST जाके देख लीजिएगा। बाकी ज़्यादा जानकारी के लिए ये वाला जो है हमारा स्टडी फॉर civil services का ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लीजिए, फ्री वाला ग्रुप है, देख लीजिए, यही दो हमारे नंबर हैं बस, ठीक है। ये कुछ फीडबैक है, आप देख सकते हैं इसमें UPPCS 2019 के जो प्रीलिम्स है उसमें directly study for civil services से 107 सिलेक्शन हो चुके हैं अभी तक, जितने लोगों ने हमको जो है इन्फॉर्म किया है उसके हिसाब से बता रहा हूँ। करीबन साढ़े, आ, सात सौ लोग थे हमारे पेड ग्रुप में पिछली बार, कंप्लीट पेड ग्रुप में, और करीबन 300 से ज़्यादा लोगों ने टेस्ट सीरीज ली थी, उनमें से ये रिजल्ट है, मतलब करीबन 10% से ज़्यादा है। और जो फ्री वाले पापा वीडियो प्लस PPAYLIST देखते हैं, करंट अफेयर देखते हैं, उससे 467 लोग इन्फॉर्म कर चुके हैं अभी तक, इतना हो चुका है, लगातार लोग इसमें यहाँ करते आ रहे हैं। ये आप चाहें तो कमेंट देख सकते हैं, सारे सारे मैंने यहाँ डाल दिए, आप यहाँ पे देख सकते हैं। देखिए इसमें एक चीज़ और बताता हूँ आपको, देखिए ये है चैनल, ठीक है, यहाँ पे जाके आप ये जो फोटोज़ और वीडियोज़ से पूरे जो है हमारे स्क्रीनशॉट देख सकते हैं। फाइल से जाके जो अभी मैंने आपको प्रीवियस ईयर पेपर दिए हैं ये सब की पीडीएफ मिल जाएगी आपको, सारे पेपर दे दिए हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। मेंस का जो अगर आपको कोई जानकारी चाहिए eight five six four double eight zero five three zero या फिर nine six nine six zero six six zero eight nine पे व्हाट्सएप, TELEGRAM या कॉल कर सकते हैं। मेरा नंबर है seven eight three eight six nine two six one eight, लेकिन मुझ-, मुझे सिर्फ व्हाट्सएप करिएगा और वो भी मैं रिस्पांस लेट देता हूँ, छः मतलब बारह घंटे से चौबीस घंटे लगते हैं मुझे रिस्पॉन्स करने में। तुरंत रिस्पॉन्स चाहिए तो इधर ले सकते हैं कोई भी जानकारी, ठीक है। ऑल द बेस्ट है, जय हिंद। ये वाला जो PPAYLIST है जो वो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा सारी।